हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पुनः एक बार हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हमने प्राकृतिक कायिक जनन के कुछ प्रकार देख लिए थे। अब देखिए हम इस वीडियो में क्या देखते हैं, प्राकृतिक कायिक जनन के महत्व देखेंगे। चलिए दोस्तों, तो देखते हैं प्राकृतिक कायिक जनन का महत्व क्या होता है। तो सबसे पहले इसमें जो है दोस्तों, पहला है प्राकृतिक कायिक जनन का प्रमुख उद्देश्य जो है किसी चुने गए पौधे के वांछनीय लक्षणों लक्षणों को लंबे समय तक बनाए रखने में किया जाता है। देखिए, कोई भी अच्छी किस्म का यदि पादप है तो उसको हम अच्छे अच्छे लंबे समय तक बनाए रख सकते हैं इस प्राकृतिक कायिक जनन के द्वारा। चलिए, जो दूसरा महत्व है दोस्तों वो क्या है, अनेक प्रकार के फसली तथा सजावटी पौधों को व्यापारिक स्तर पर प्राप्त करने हेतु कायिक जनन का उपयोग किया जाता है। देखिए, कोई भी यदि फसली पौधे हैं या कि कोई सजावटी प्लांट है तो उसको हम क्या करते हैं कि बृहद मात्रा में प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, कायिक जनन का उपयोग करते हैं। चलिए दोस्तों, तो हम अब अब जो है कायिक जनन का दूसरा प्रकार जो हमारा है वो है कृत्रिम कायिक जनन। तो चलिए देखते हैं कृत्रिम कायिक जनन क्या होता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, कृत्रिम कायिक जनन क्या होता है या कृत्रिम कायिक जनन प्रवर्धन। इसमें मनुष्य ने अपने लाभ के लिए कायिक जनन की विधियों का विकास किया, इन्हें हम कृत्रिम विधियाँ कहते हैं। देखिए, मनुष्य द्वारा क्या होता है, अपने लाभ के लिए कई सारे वो विधियों का विकास किया जाता है जिन्हें हम क्या कहते हैं, कृत्रिम कायिक जनन या कृत्रिम कायिक जनन विधियाँ कहते हैं। चलिए दोस्तों, अपन कृत्रिम कायिक जनन के कुछ प्रकार को देखेंगे यहाँ पर। चलिए दोस्तों, कृत्रिम कायिक जनन के कुछ प्रकार देखते हैं। पहला प्रकार है दोस्तों रोपण या कलम लगाना, या इसको हम Grafting कहते हैं। और दूसरा है दोस्तों कलिकायन अथवा कली लगाना, जिसको हम बडिंग कहते हैं। तीसरा है दोस्तों दाब लगाना या Layering. चौथा है दोस्तों कर्तन या कटिंग। तो चलिए दोस्तों, हम चारों प्रकारों को एक के बाद एक देखते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसमें हमारा पहला प्रकार है रोपण या कलम लगाना, या हम इसको Grafting कहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं रोपण या कलम लगाना क्या होता है। देखिए दोस्तों क्या होता है, इस विधि द्वारा एक ही जाति के निकृष्ट किस्म के पौधों को उत्तम किस्म के पौधों में परिवर्तित किया जा सकता है। देखिए इसके द्वारा हम क्या करते हैं कि कोई भी निकट किस्म की एक पौधा है और उसकी एक अच्छी प्रजाति को हम क्या करते हैं, वो अच्छी प्रजाति में हम उसको परिवर्तित कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई गुलाब का पौधा है, जैसे मान लीजिए गुलाब का हमारे पास एक रेड प्लांट है और हम उसको उसके पास की ही एक जाति की यदि हम मान लीजिए सफ़ेद पुष्पों को उसके उसमें ऐड करते हैं या उसमें ग्राफ्ट करते हैं, तो उससे जो हमें प्राप्त होगी, उससे जो हमें कलम प्राप्त होगी वो कैसी होगी, वो हमें गुलाबी कलर की प्राप्त होगी, है ना। या उसमें क्या कह सकते हैं हम कि अच्छी किस्म की जो जाति है वो प्राप्त होगी हमें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या होता है इस विधि में। क्या होता है दोस्तों, इस विधि में दो पौधे की शाखाओं को परस्पर इस प्रकार जोड़ा जाता है।
कि वे एक एक पौधे के रूप में रह सकें। देखिए दोस्तों, इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले कि दो पौधों को आपस में इस प्रकार से जोड़ेंगे कि वो आपस में एक पौधे का काम करें। चलिए इसके बाद क्या होता है, इसमें एक पौधा निकृष्ट किस्म वाला होता है तथा मृदा से लगा रहता है। देखिए एक पौधा जो हमारा मृदा से लगा रहेगा, है ना, जिसको हम क्या कहते हैं, स्कंद कहते हैं या स्टॉक कहते हैं। इसके बाद क्या होता है, तथा दूसरा पौधा जो है अच्छी किस्म वाला जो पौधा है जिसकी शाखा को हम क्या कहते हैं, शाखा को स्कंद से जोड़ देते हैं, ठीक है ना। क्या क्या होता है दोस्तों, एक तो हमारे पास निकृष्ट किस्म का पौधा है ना जो मिट्टी से लगा रहता है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्कंद कहते हैं, तथा दूसरा पौधा अच्छी किस्म वाला जिसको हम स्कंद से जोड़ते हैं उसको हम क्या कहते हैं, कलम कहते हैं। इस प्रकार दोस्तों जो पौधा हमें प्राप्त होगा उसमें जो जड़ें हैं वो तो किसकी रहेगी, स्कंद की रहेगी, परंतु जो उसके ऊपरी का जो प्ररोह तंत्र होगा या शूट सिस्टम जो होता है वो कैसा होता है, वो कलम का होता है। तो इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हो, गुलाब में हम क्या कर सकते हैं, गुलाब में तरह तरह के रंगों के क्या कर सकते हैं, अच्छी किस्म की जाति हम प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा तरह तरह के नारंगी नींबुओं को हम उत्पन्न किए जा सकते हैं इस विधि के द्वारा। चलिए दोस्तों इसका हम सिद्धांत देखते हैं कि किस प्रकार हम कलम को ग्राफ्ट करेंगे। तो चलिए दोस्तों इसका सिद्धांत देखते हैं। देखिए दोस्तों जो रोपण की सभी विधियां, इनका सभी का सिद्धांत एक ही होता है। देखिए दोस्तों क्या होता है, रोपण करने पर क्या होता है, स्कंद तथा कलम की एधा संपर्क में आती है। देखिए स्तंभ और कलम दोनों में क्या होता है, कैम्बियम होती है। हमको मालूम है दोस्तों कि जितने भी डाइकाट या द्विबीजपत्री पौधे होते हैं उनमें क्या होता है, जाइलम और फ्लोएम के बीच में क्या होता है, कैम्बियम होती है, ठीक है। तो ये जो कैम्बियम होती है ये आपस में जब संपर्क में आती है तो दोनों एक साथ मिलकर नया जाइलम व फ्लोएम का निर्माण करते हैं। और जब ये दोनों नए जाइलम और फ्लोएम का निर्माण करते हैं, जिसके कारण क्या होता है, स्कंद व कलम परस्पर जुड़ जाते हैं। देखिए नए जाइलम और फ्लोएम के विकास होने पर क्या होता है, ये कलम आपस में जुड़ जाएंगी। और रोपण के बाद पौधे की जो प्रकृति है वो मुख्य रूप से क्या होती है, कलम के द्वारा निर्धारित होती है। देखिए हमारे नीचे का भाग जो स्टॉक है यानी स्कंद है वो तो जड़ से जुड़ा रहता है, और जो हमने कलम लगाया तो पौधे का जो ऊपरी भाग हो गया वो कलम का हो गया, तो आगे की जो प्रकृति है तो वो क्या होगी, कलम के द्वारा निर्धारित होती है। अब कलम में वृद्धि हार्मोन्स के यदि हम लेप कर देते हैं दोस्तों तो इससे स्कंद और कलम क्या हो जाते हैं, बहुत जल्दी जुड़ जाते हैं। क्या होता है जो दोस्तों ग्रोथ हार्मोन्स होता है, ग्रोथ हार्मोन्स को यदि हम इनमें लेप कर देते हैं तो ये आपस में बहुत जल्दी जुड़ जाते हैं। देखिए रोपण में इस बात का ध्यान रखा जाता है कि एधा अथवा कैम्बियम नष्ट ना हो। देखिए इसमें सबसे जो ज़रूरी बात है उसको ये ध्यान में रखा जाता है कि कैम्बियम जो है तो एक दूसरे को जो हम संपर्क मिलाएं तो कैम्बियम नष्ट ना हो। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, कलम तथा स्कंद के बीच में किसी भी प्रकार का रिक्त स्थान नहीं होना चाहिए। देखिए कलम और स्कंद के बीच में क्या होता है, किसी भी प्रकार का रिक्त स्थान नहीं होना चाहिए। यदि इनके बीच में रिक्त स्थान होता है तो इनमें कैम्बियम जो है तो कैम्बियम के नष्ट होने की संभावना बन जाती है और जल्दी नहीं जुड़ पाते हैं। चलिए दोस्तों हम डायग्राम के माध्यम से समझते हैं कि किस प्रकार हम रोपण करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम देखते हैं हमारे पास यहाँ पे क्या है, एक कलम है। देखिए इस प्रकार से कुछ कलम है हमारे पास। देखिए यहाँ पास हमारे पास क्या है, एक कलम है दोस्तों। इसको हम क्या कहते हैं, ये कलम है, ये कलम है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पास क्या है, एक हम स्कंद देखते हैं। स्कंद जो भाग है वो क्या होता है, वो मिट्टी से क्या होता है, वो मिट्टी से देख सकते हो आप यहाँ पे क्या होता है, ये मिट्टी से भाग, ये भाग धंसा होता है, है ना। और इसमें इस प्रकार का हम खांच बनाते हैं कि हम इसको अच्छे से रोपित कर सकें। अब देखिए ये भाग हमारा क्या कहलाता है दोस्तों, ये भाग हमारा क्या कहला गया, इसको हम कहते हैं स्कंद। ये जो हमारा भाग है वो क्या कहला गया दोस्तों, स्कंद। अब देखिए जो स्कंद है और कलम जो है, इनमें कई सारे देख सकते हैं यहाँ पे आप छोटे छोटे क्या निकले रहते हैं, यहाँ पे कलम में क्या निकले हैं छोटे छोटे, इनको हम क्या कहते हैं, बड कहते हैं या कलिका निकली होती है। अब देखिए क्या होता है दोस्तों, तो चलिए इनको हम इस प्रकार से आपस में जोड़ते हैं कि इनके बीच रिक्त स्थान नहीं होना चाहिए। देखिए ये हमारा नीचे का क्या है, स्कंद है, और स्कंद में आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, खांच बनी हुई है, और इसी खांच में क्या होता है, जो हमारा कलम है वो क्या होगा, यहाँ पास आप देख सकते हो जो हमारा कलम है वो जुड़ जाता है। और जुड़ने के बाद जो हमारा कलम है वो क्या है, हमारा ऊपरी भाग में आ गया। देखिए तो इसके द्वारा आगे की जो प्रकृति है वो कलम के द्वारा निर्धारित होगी। तो कलम हमारा अच्छी किस्म वाला है तो जाहिर सी बात है कि हमारा आगे का जो, आगे के जो फल लगेंगे या कि आगे के जो फूल लगेंगे वो अच्छी किस्म वाले होंगे। तो चलिए दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब इसका दूसरा प्रकार देखते हैं हम। चलिए दोस्तों, कृत्रिम कायिक जनन का दूसरा जो हमारा प्रकार है वो क्या है दोस्तों, दाब लगाना या जिसको हम क्या कहते हैं, Layering करना कहते हैं। चलिए तो दोस्त दोस्तों देखते हैं Layering करना क्या होता है या दाब लगाना क्या होता है। देखिए मात्र पादप से जुड़ी हुई शाखाओं से जड़ें विकसित करने की विधि को क्या कहते हैं, दाब लगाना कहते हैं। देखिए कोई भी हमारे पास प्लांट है तो उससे जो शाखा हमारी निकली हुई है उस शाखा के द्वारा हम क्या करेंगे, जड़ें विकसित करेंगे, और इन्हीं जड़ें विकसित करने की जो विधि है क्या कहलाती है, दाब लगाना कहते हैं इस विधि को। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या होता है। इस विधि में पौधे की शाखाओं को झुकाकर क्या करते हैं, ज़मीन पे दबा दिया जाता है। कोई भी पौधे की शाखा है तो इसको क्या करेंगे हम कि झुका करके ज़मीन में क्या करते हैं, दबा देते हैं। इससे दबे हुए भाग की पर्व संधियों से जड़ें निकलने लगती है। और देखिए जो हमारा भाग जड़ा होता है तो इसके अंदर जो नोड होती है, नोड से क्या होती है, पर्व संधियाँ जो होती है उससे क्या होती है, जड़ें निकलने लगती है। और फिर शाखा को हम काट काट देने पर क्या होता है, यह एक नया पौधे बना, नए पौधे का निर्माण करती है या एक नया पौधा बनाती है। चलिए दोस्तों जो हमारा दाब है, दाब लगाना ये कई प्रकार के होते हैं। तो चलिए हम एक के बाद एक देखते हैं कैसे होते हैं इनके प्रकार।
तो देखिए दोस्तों, जो सबसे पहला प्रकार है हमारा वो क्या होता है, सरल अथवा सामान्य दाब। देखिए सिंपल दाब जो क्या होता है, सिंपल इसको Layering कहते हैं। तो सरल अथवा सामान्य दाब क्या होता है, इस विधि में शाखा के मध्य भाग को मृदा में दबा दिया जाता है। देखिए कोई भी प्लांट की यदि शाखा है तो उसके मध्य भाग को क्या करते हैं हम, मृदा में दबा देते हैं तथा उसके शीर्ष भाग को, जो उसका ऊपरी भाग है उसको हम क्या करते हैं, मृदा के ऊपरी भाग में रखते हैं। यानी उसको ऐसा ऐसा हम इसको दबाते हैं मृदा में कि उसका जो तना है, उसका जो शीर्ष भाग है वो क्या रहे, मिट्टी के ऊपर रहे। अब देखिए क्या होता है, शाखा में दाब लगाए गए भाग में पर्व संधियों के नीचे चीरा लगा दिया जाता है। देखिए जो हमने शाखा को भूमि पर दबाया है उनमें क्या होता है, पर्व संधियाँ होती है या नोड होती है, उनमें हम क्या करते हैं, कट लगा देते हैं, चीरा लगा देते हैं, जिससे शाखा के दूसरे छोर से खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण रुक जाता है। देखिए अब हम यहाँ पे कट लगा देंगे तो एक साइड से जो हमारा भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण हो रहा है वो आना बंद हो जाएगा और क्या होगा, खाद्य पदार्थ वहीं पर क्या हो जाएंगे, संचित होने लगते हैं या एकत्रित होने लगते हैं, जिससे क्या होती है वो तथा जड़ों को विकसित करने के लिए प्रेरित करते हैं। देखिए खाद्य पदार्थ जब वहाँ पे एकत्रित हो जाएंगे तो वो जड़ों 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 के विकास के लिए क्या करेंगे, प्रेरित करने लगते हैं और फिर जड़ों को क्या हो जाता है, विकास हो जाता है, जिससे हम काट के एक नए पौधे का निर्माण कर सकते हैं। तो चलिए डायग्राम के माध्यम से हम देखते हैं सरल अथवा सामान्य दाब किस प्रकार का होता है। तो चलिए दोस्तों, क्या होता है, यहाँ पास मान मान लीजिए हमारे पास क्या है, ये क्या है, ज़मीन है, या कि ये आपकी इसके नीचे क्या है, मृदा है। तो देखिए जो इस यहाँ पे क्या है, एक जो मुख्य पादप है, क्या होता है यहाँ पे देखिए कई सारे जो हैं मुख्य पादप की शाखाएं निकली हुई है। अब देखिए जो मुख्य पादप की शाखाएं हैं, यहाँ पास से एक शाखा जो निकलती है वो क्या होती है, देखिए वो उसको हम क्या करते हैं, ज़मीन पे इस प्रकार से हम उसको मृदा में दबाते हैं। अब देखिए इसको हम इस प्रकार से मृदा में दबाते हैं कि इसका जो शीर्ष भाग होता है, देखिए दबाने के बाद हमने इसके शीर्ष भाग को क्या कर दिया है, ऊपर कर दिया है। तो इस प्रकार से दबाएंगे कि उसका जो शीर्ष भाग है वो मिट्टी के कहाँ कहाँ रहे, ऊपर रहे। देखिए और यहाँ पास से क्या होता है, हम एक कट लगा देते हैं या चीरा लगा देते हैं। अब देखिए यहाँ पास इसको क्या हम बोलते हैं, इसको हम नोड कहते हैं, नोड कहते हैं या पर्व संधि कहते हैं। तो देखिए नोड से क्या होता है, हम एक चीरा लगा देते हैं और इसके इधर से जो हमारा भोज्य पदार्थ आ रहा है या कि इधर से जो आ रहा है, यहाँ पास क्या होता है कि भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण रुक जाता है और यहाँ पे भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण रुक जाता है तो ये आपस में क्या करते हैं, भोज्य पदार्थ यहीं पास संचित होने लगते हैं। और जब भोज्य पदार्थ यहाँ पे संचित होने लगते हैं तो ये जड़ों के बनने के लिए क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं। और यहाँ पास क्या हो जाता है, एक जड़ निकल आती है और इसको हम कट करने के बाद क्या करते हैं, एक नया पादप या एक नए पौधे को प्राप्त कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया होगा। इसका हम दूसरा प्रकार देखते हैं।
देखिए दोस्तों, जो हमारा दूसरा प्रकार है उसको हम क्या कहते हैं, टिप Layering या शीर्ष दाब। देखिए शीर्ष दाब में क्या होता है कि इसमें हम लचीली शाखा को मोड़कर क्या करते हैं, उसमें शीर्ष को मृदा में नीचे दबा दिया जाता है। देखिए इसके हम शीर्ष को क्या करते हैं, मृदा में दबा देते हैं, यानी इसके ऊपरी भाग को हम क्या करते हैं, मिट्टी में दबा दिया जाता है। अब देखिए वृद्धि के दौरान यह कुछ दूर तक क्या करती है, मृदा के भीतर वृद्धि करती है। देखिए अब इसमें क्या होती है, वृद्धि होती है, तो ये कुछ दूर तक वृद्धि कहाँ करती है, ज़मीन के नीचे करती है, मृदा के नीचे करती है, तथा फिर मृदा के ऊपर आ जाती है। और इससे क्या करते हैं, हम एक नए पादप का निर्माण कर लेते हैं, एक हमें नया पादप जो है प्राप्त हो जाता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं किस प्रकार से शीर्ष दाब या टिप Layering होती है। देखिए यहाँ पास क्या है, हमने एक हमने मृदा बना रखी है। मृदा के नीचे क्या होता है दोस्तों, यहाँ पास मान लीजिए कोई हमारे पास मुख्य पादप का क्या है, जड़ है, और यहाँ पास से क्या होती है, मुख्य पादप से कई सारे क्या हो रही है, शाखाएं निकल रही है। देखिए इधर भी शाखाएं निकल रही है और इधर भी शाखाएं निकल रही है। अब देखिए इन शाखाओं को मोड़कर हम इस प्रकार से इसका जो शीर्ष भाग है इसको हम क्या करते हैं, देखिए जो इसका शीर्ष भाग है और इधर का भी जो हमारा शीर्ष भाग है पौधे का, इसको हम क्या करते हैं, इसके शीर्ष भाग को हम मिट्टी में क्या करते हैं, दबा देते हैं। और मिट्टी में हमने देखिए यहाँ पास दबा दिया शीर्ष भागों को। अब क्या होता है, इन शीर्ष भागों से क्या होता है कि जड़ें विकसित होने लगती है और कुछ दूरी तक ये जब वृद्धि करती हैं, ज़मीन के नीचे वृद्धि करती हैं और इसके बाद क्या होती है, ज़मीन के ऊपर वृद्धि करने लगती हैं। देखिए पहले कुछ भाग नीचे की ओर जाएगा, फिर ये ऊपर ज़मीन की ओर वृद्धि करने लगती हैं। तो चलिए दोस्तों इस प्रकार से हमने शीर्ष शीर्ष दाब या टिप Layering देख लिया। चलिए अब इसका हम नेक्स्ट प्रकार देखते हैं। तो चलिए दोस्तों तीसरा प्रकार जो है हमारे पास वो क्या है, सतत अथवा खाई दाब। क्या कहते हैं दोस्तों इसको हम, सतत अथवा खाई दाब, या हम इसको इंग्लिश में बोलें तो कंटिन्यूअस Layering कहते हैं। चलिए दोस्तों इसमें क्या होता है, इस विधि में मात्र पौधे की शाखाओं के आधारी एवं मध्य भाग को झुकाकर गहरी खाई में दबा दिया जाता है। देखिए क्या होता है दोस्तों, इस विधि में जो मात्र पौधा है उसको हम क्या करते हैं कि उसकी शाखाओं को हम एक, उसकी शाखाओं के आधारी भाग को है ना, एवं उसके मध्य भाग को क्या करते हैं हम झुका करके एक गहरी खाई में दबा दिया जाता है, यानी हम उसको ज़मीन के काफ़ी नीचाई तक क्या करते हैं, दबा देते हैं। इसके बाद क्या होता है, इसका जो शीर्ष भाग है भूमि के नीचे रहता है। देखिए शीर्ष भाग जो है वो भूमि के नीचे रहता है। कुछ समय पश्चात इनकी प्रत्येक पर्व संधियों से नीचे की ओर जड़ें तथा ऊपर की ओर प्ररोह विकसित हो जाते हैं। और इस, इसके बाद क्या होता है कि इनमें कुछ समय बाद अपने आप क्या होता है, नीचे की ओर जड़ें विकसित होने लगती हैं और ऊपर की ओर क्या होते हैं, प्ररोह विकसित होने लगते हैं। तो चलिए दोस्तों डायग्राम के माध्यम से हम सतत अथवा खाई दाब देखते हैं क्या होता है।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पास मान लीजिए हमारे पास कोई मुख्य पादप है और ये जो मेन पादप है यहाँ पास आप देख सकते हो, इस मुख्य पादप में यहाँ पास से क्या निकलती है, यहाँ पास से कई सारे देख सकते हो आप शाखाएं जो निकलती है। यहाँ से मान लीजिए ये शाखाएं निकल रही है। अब इस शाखाओं को हम क्या करते हैं कि ज़मीन के नीचे, यहाँ पास मान लीजिए हमारी मृदा के नीचे पार्ट, नीचा पार्ट है, तो इसको हम क्या करते हैं कि ज़मीन के नीचे क्या करते हैं, एक गहरी खाई में क्या करते हैं, यहाँ पास हम इसको इसके आधारी भाग को और मध्य भाग को क्या करते हैं, दबा देते हैं। देखिए, और यहाँ पास क्या होता है कि ये जो है अपस्थानिक जड़ें विकसित करते हैं, ये जो है क्या करते हैं, अपने पर्व संधियों पर जड़ें विकसित करते हैं और फिर क्या करते हैं, ऊपर की ओर जो है प्ररोह तंत्र का निर्माण करते हैं। यहाँ पास देखिए ये आपस में क्या कर रहे हैं, प्ररोह तंत्र का निर्माण कर रहे हैं या शूट सिस्टम का निर्माण करते हैं। देखिए आगे चल के ये पूरा पादप का रूप ले लेते हैं और अलग करने पर हम क्या करते हैं, एक नया पादप प्राप्त कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए इसके हम अगले प्रकार में चलते हैं। तो चलिए दोस्तों, जो हमारा चौथा प्रकार है वो क्या है, संयुक्त अथवा सर्पिल दाब। देखिए कंपाउंड Layering इसको हम कहते हैं। देखिए दोस्तों, संयुक्त अथवा सर्पिल दाब क्या होता है, इस विधि में शाखा की भूमि में क्षैतिज रखकर क्या करते हैं, उसे हम थोड़ी थोड़ी दूरी पर मृदा से इस प्रकार ढकते हैं कि एक निश्चित अंतराल पर शाखा कुछ हिस्सा खुला रहे। देखिए इसको हम क्या करते हैं, एक और निश्चित अंतराल के बाद एक के बाद क्या, एक के बाद एक इनको इस प्रकार रखते हैं कि इनकी शाखा का कुछ हिस्सा क्या रहे, खुला रहे। और इस विधि में क्या होता है, एक ही दाब से हम क्या करते हैं, अनेक सारे पौधे प्राप्त कर लेते हैं। चलिए देखते हैं हम डायग्राम के माध्यम से कि संयुक्त अथवा सर्पिल Layering कैसे होती है। चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम देखते हैं क्या होता है। यहाँ पास देखिए हमारे पास कोई मुख्य पादप है और ये मुख्य पादप की क्या है, जड़ें विकसित हुई है। देखिए जो हमारा मुख्य पादप है, यहाँ पे देखिए जो हमारा ये मुख्य पादप है, अब देखिए दोस्तों इस मुख्य पादप की यहाँ पास से एक शाखा निकल रही है और इस शाखा को हम मुख्य पादप के क्या करते हैं कि क्षैतिज दिशा में, देखिए यहाँ पे क्षैतिज दिशा में हम इसको इस प्रकार दबाते हैं कि इसका जो बीच बीच का भाग है एक अंतराल के बाद क्या रहे, खुला रहे। देखिए इसको हम इस प्रकार दबाते हैं, यहाँ पास देखिए यहाँ पास इसका भाग खुला हुआ है। इसके बाद पुनः हम इसको क्या करते हैं, देखिए ये दूसरा भाग भी हमारे पास खुला हुआ है। अब इसमें क्या होता है दोस्तों, और ये प्रत्येक भाग जो है खुला हुआ भाग क्या करता है, नीचे की ओर जड़ें विकसित करता है और क्या करता है, ऊपर की ओर क्या होता है, प्ररोह तंत्र का निर्माण करते हैं। और इससे क्या होता है, हमें एक नया पौधा प्राप्त हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए इसका हम नेक्स्ट इसका हम अगला प्रकार देखते हैं।
दोस्तों इसका आखिरी प्रकार है वो क्या होता है, देखिए वायुदाब अथवा गोटी बांधना। क्या कहते हैं दोस्तों इसको हम वायुदाब अथवा हम गोटी बांधना कहते हैं इसको, और इसको इंग्लिश में हम एयर Layering कहते हैं। चलिए दोस्तों हम देखते हैं वायुदाब अथवा गोटी बांधना क्या होता है। तो देखिए दोस्तों इस विधि में, यह विधि जो है तो प्रायः काष्ठीय पौधों में प्रयोग की जाती है। किसमें प्रयोग की जाती है दोस्तों? ऐसे पौधे जिनमें लकड़ियाँ पाई जाती है या जो बूढ़ी पौधे होते हैं जिनमें जो काष्ठी होते हैं, उन वृक्षों में हम क्या करते हैं, इस प्रकार की विधि का प्रयोग करते हैं। देखिए क्योंकि इनकी शाखाओं को मोड़कर मृदा में दबाना संभव नहीं है। देखिए कोई भी यदि काष्ठी वृक्ष है तो उसकी हम शाखाओं को मोड़कर ज़मीन में नहीं दबा सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, इस इन काष्ठी पौधों में हम क्या करते हैं, वायुदाब अथवा गोटी बांधने का प्रयोग करते हैं। चलिए तो देखते हैं क्या होता है। इस विधि में तने के एक भाग के चारों ओर की छाल निकाल कर एक चीरा लगा देते हैं। देखिए क्या होता है, इसमें हम क्या करते हैं कि कोई भी शाखा है तो तने के चारों ओर का एक जो भाग है हमारा, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं कि उसके चारों तरफ की जो छाल है उसको हम निकाल देते हैं और उसमें हम क्या करते हैं, एक चीरा लगा देते हैं। और क्या करते हैं दोस्तों, कुछ दिन बाद क्या होता है, और इसमें क्या करते हैं, मिट्टी का लेप लगा देते हैं और मिट्टी के चारों ओर क्या करते हैं, पॉलीथीन का हम लेप कर देते हैं। और क्या होता है दोस्तों इसमें कि हम क्या करते हैं कि इसके जस्ट ऊपरी वाली शाखा में, यानी तने के जिस भाग को हमने छील के क्या किया है, उसमें पर्व संधियों में हमने कट लगाया है, उसके जस्ट ऊपरी भाग में हम क्या करते हैं कि एक, एक घड़ा लगा देते हैं, जिससे क्या होता है पानी जो है शुष्क मौसम में क्या होता है कि शुष्क मौसम में पानी जो है उसको मिलता रहता है। और क्या होता है दोस्तों, कुछ दिन बाद इनमें क्या होता है, अपस्थानिक जड़ें निकल जाती है और अपस्थानिक जड़ों के निकलने पर क्या होता है, शाखा को गोटी से काटकर हम क्या करते हैं, मृदा में लगा देते हैं और इस प्रकार हमें एक नया पौधा प्राप्त हो जाता है। तो चलिए हम डायग्राम के माध्यम से देखते हैं कि किस प्रकार से गोटी बांधना होता है या वायुदाब Layering या एयर Layering कैसे होती है। चलिए हम डायग्राम के माध्यम से देखते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं क्या है हमारे पास दोस्तों, क्या है, एक मुख्य पौधा है। क्या है दोस्तों, हमारे पास एक पौधा है और ये पौधे का क्या है, तना है। अब देखिए दोस्तों क्या होता है, इस पौधे के तने में हम क्या करते हैं, ये देखिए ये पौधे का एक साइड का भाग है, देख रहे हो आप दोस्तों, ये पौधे का एक साइड का भाग है। इसको हम क्या करते हैं, देखिए इधर इसकी, इसको हम क्या करते हैं, यहाँ पास देखिए इसके भाग को हम पूरा छील लेते हैं, है ना। और छीलने के बाद हम क्या करते हैं दोस्तों, इसमें देखिए इस भाग को हमने क्या कर लिया, छील लिया। अब देखिए दोस्तों क्या करते हैं, इसके हमने छाल को छील लिया। अब इसके बाद जो हमारा अगला स्टेप है, इसमें हम क्या देखते हैं, अगले स्टेप में क्या होता है, देखिए अगले स्टेप में क्या करते हैं कि हम इसमें ये जो हमारा कटा भाग है, ये देखिए जो हमारा ये कटा भाग है, देखिए दोस्तों, ये जो हमारा कटा भाग है इसमें हम क्या कर देते हैं, मिट्टी का लेप लगा देते हैं। क्या करते हैं दोस्तों, मिट्टी का लेप लगा देते हैं या ग्राफ्ट कर देते हैं हम मिट्टी को। इसमें क्या करते हैं हम, क्ले या मिट्टी को हम क्या करते हैं, इसमें ग्राफ्ट कर देते हैं या हम इसमें इसमें मिट्टी को लगा देते हैं। अब इसके बाद देखिए क्या होता है। इसके बाद जो हमारे अगले स्टेप है, अगले स्टेप में क्या होता है दोस्तों कि अगले स्टेप में जो हमारा ओ ये भाग है, देखिए आप यहाँ पर जो अगले स्टेप में ये हमारे तने का भाग है, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम पॉलीथीन का लेप लगा देते हैं। मिट्टी के चारों ओर क्या करते हैं दोस्तों, इसमें हम पॉलीथीन, यहाँ पे देखिए यहाँ पे मिट्टी थी और इसमें हमने चारों ओर क्या कर दिया, एक पॉलीथीन को कवर्ड कर दिया। अब इसमें क्या होता है दोस्तों, क्या किया दोस्तों, हमने यहाँ पे पॉलीथीन लगा दी। यहाँ पे हमने क्या लगा दी दोस्तों, पॉलीथीन लगा दिया। अब देखिए क्या होता है दोस्तों, पॉलीथीन लगा दिया। अब इसमें क्या होता है कि कुछ समय के बाद इसमें से क्या होता है, अपस्थानिक जड़ें निकल आती है। और जब इनमें अपस्थानिक जड़ें निकल आती है तो इसको हम क्या करते हैं कि मुख्य पौधे के तने से काट के क्या कर लेते हैं, अलग कर लेते हैं। और क्या करते हैं, इसके आगे का जो भाग है इसको हम क्या करते हैं, जड़ें निकलने के बाद इसको हम मृदा में लगा लेते हैं और एक नए पौधे को प्राप्त कर लेते हैं। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।